हनुमान जी को प्रसन्न करने के उपाय। भगवान शिव के ग्यारहवें रुद्र अवतार में जाने जाने वाले भगवान हनुमान जी को हिंदू धर्म में कलयुग देवता के रूप में जाना जाता है। धरती पर मौजूद शायद ही कोई ऐसा दुख मौजूद हो जिसे संकटमोचक हनुमान जी खत्म न कर सकें। हनुमान जी को देवसेनापति मंगल का कारक देवता माना जाता है, अर्थात जिस तरह मंगलवार का संबंध मंगल ग्रह से होता है, ठीक उसी तरह से मंगलवार के दिन को भगवान हनुमान जी का शुभ दिन माना जाता है। यदि कोई व्यक्ति किसी भी परेशानी है, संकट का सामना कर रहा है तो वह मंगलवार तथा शनिवार को कुछ खास उपायों को करते हुए हनुमान जी को प्रसन्न कर सकता है, जिससे उनकी सारी परेशानियां दूर हो जाती है। तो चलिए जानते हैं हनुमान जी को प्रसन्न करने के उपाय के बारे में, जिनको आप अपनाकर भगवान हनुमान जी को प्रसन्न कर उनकी कृपा खुद पर पर सदा बनाए रख पाएंगे, जिससे आपको अपने जीवन के हर क्षेत्र में लाभ होगा। हनुमान जी को प्रसन्न करने के उपाय। हनुमान जी को कैसे प्रसन्न करें? एक, हनुमान जी की कृपा पाने और उन्हें प्रसन्न करने के सबसे पहले उपाय में आपको सप्ताह के मंगलवार और शनिवार को सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठना है। इसके बाद अपने सभी नित्य कर्मों को कर कर आपको किसी पीपल के पेड़ से उसके ग्यारह पत्तों को तोड़ लेना है। इन पत्तों को तोड़ते वक्त आपको जिस बात का विशेष ध्यान रखना है वह यह है कि ये सभी पत्ते किसी भी तरह से खंडित नहीं होने चाहिए। इन सभी पत्तों को स्वच्छ जल से धोकर आपको चंदन या कुमकुम की मदद से इन पर श्री राम का नाम लिखना है। नाम को लिखते हुए आपको हनुमान चालीसा का पाठ करते रहना है। सभी पत्तों पर श्री राम का नाम लिखने के पश्चात आपको राम राम लिखे हुए इन सभी पत्तों की एक माला बना लेनी है। इसके बाद आपको इस माला को हनुमान जी के मंदिर पर जाकर उन्हें समर्पित कर देना है। इस उपाय को करते रहने से हनुमान जी प्रसन्न होकर आप पर अपनी कृपा सदैव बनाए रखेंगे। दो, हनुमान जी को प्रसन्न करने के सबसे अचूक पर सरल उपायों में से एक उपाय में आपको मंगलवार तथा शनिवार के दिन हनुमान जी को बनारसी पान समर्पित करना है। हनुमान जी को बनारसी पान चढ़ाने से वह प्रसन्न होते हैं तथा इससे उनकी कृपा सदैव बनी रहती है। इसके अलावा हनुमान जी के वे सभी भक्त जो नियमित रामायण तथा श्री रामचरितमानस का पाठ करते हैं, ऐसे भक्तों पर वीर हनुमान जी की कृपा सदैव बनी रहती है। इसके अलावा गुलाब की माला व केवड़े के इत्र को हनुमान जी पर समर्पित करने से हनुमान जी काफी प्रसन्न होते हैं। तीन, यदि आप किसी भी किसी तरह की धन संबंधी समस्या का सामना कर रहे हैं तो आप हनुमान जी को प्रसन्न करके उनकी कृपा पाने के लिए और अपनी इसी समस्या से निपटने के लिए आप इस उपाय का प्रयोग कर सकते हैं। इस उपाय में आपको हर रोज शाम के समय में अपने घर पर हनुमान जी के समक्ष चौमुख दीपक में सरसों के तेल का दिया जलाना है और मन से हनुमान चालीसा का पाठ करना है। इसके अलावा रामायण तथा श्री रामचरितमानस का पाठ करने से भी आपको आर्थिक समस्याओं से छुटकारा पाने में काफी मदद मिलेगी। हनुमान जी को खुश करने का ये बहुत ही कामगर माना जाता है।
Shri Hanuman Chalisa hibiscus folded hands. तरक्की के लिए हनुमान जी को प्रसन्न करने के उपाय। चार, यदि आप भी अपने जीवन में तरक्की चाहते हैं और शत्रुओं से रक्षा चाहते हैं तो हनुमान जी की पूजा आराधना कर कर उन्हें प्रसन्न करके ऐसा कर सकते हैं। यदि आपके भी कुछ शत्रु चाहे वह किसी भी कारणवश आपके विरुद्ध किसी भी तरह का षड्यंत्र रचते हैं तो ऐसे समय में आपको श्री बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए। इस पाठ को करने से आप अपनी रक्षा भी कर सकते हैं तथा इस पाठ को करने से आपके विरुद्ध षड्यंत्र रचने वालों को भी सजा मिलती है। इस पाठ को करने के लिए आपको अनुष्ठान पूर्वक 21 दिनों तक इसका पाठ करना चाहिए। इसके साथ ही आपको सदा सच्चाई के मार्ग पर चलना चाहिए। इसके अलावा आपको हनुमान जी का एक सुंदर सा चित्र साफ व स्वच्छ स्थान पर दक्षिण दिशा की ओर देखते हुए प्रतीत होने वाले स्थान पर लगाना चाहिए। परीक्षा में सफलता के लिए हनुमान जी को प्रसन्न करने के उपाय। पाँच, प्रतियोगी परीक्षा में सफलता पाने के इस उपाय में आपको सरसों के तेल में तीन दाने उड़द के डालकर उसे पीपल के पेड़ के नीचे जलाना चाहिए। इस उपाय को आपको हर सप्ताह में मंगलवार तथा शनिवार शाम के समय करना चाहिए। इसके अलावा आपको चमेली के तेल का दीपक जलाना और लाल लंगोटे को हनुमान जी को समर्पित करने से प्रतियोगी परीक्षा में काफी मदद मिलती है। बासी मुंह पानी पीने के 21 फायदे। छह, हनुमान जी का शुभ आशीर्वाद प्राप्त करने और गंभीर रोगों तथा बीमारियों से छुटकारा पाने के लिए आपको लाल सिंदूर लगे हनुमान जी की मूर्ति के सिंदूर को लेकर माता सीता के चरणों में लगाना चाहिए तथा इसके बाद माता सीता से मनोकामना माननी चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस उपाय से वे सभी लोग जो काफी समय से रोग से पीड़ित होते हैं उन्हें काफी आराम मिलता है और उनके रोग जल्द से जल्द दूर हो जाते हैं। अशुभ प्रभाव दूर करने के लिए हनुमान जी।